बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
कमल नंदलाल की भविष्यवाणी गुरुवार 21 अक्टूबर। मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं astro tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में हम आपको बताएंगे मेष से लेकर मीन राशि का राशिफल, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार उपाय, इसके साथ साथ शुभ अंक और शुभ रंग, पंचांग बताएंगे, दिन का हाल बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकी में दूर भगाएगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है गुरुवार का, तारीख है 21 अक्टूबर 2021, कार्तिक कृष्ण प्रतिपदा पर चंद्रमा मेष राशि और अश्वनी नक्षत्र में रहेंगे। शुभ अंक रहेगा 9, शुभ रंग रहेगा नारंगी, शुभ दिशा रहेगी दक्षिण। राहु काल रहेगा दोपहर को 1:30 बजे से लेकर दो बजकर पचपन मिनट तक। सर्वार्थ सिद्धि योग है सुबह 6:26 से लेकर शाम को चार बजकर सत्रह मिनट तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त जो रहेगा वो रहेगा सुबह 10:57 से लेकर ग्यारह बजकर पचपन मिनट तक। और विशेष क्या है, कार्तिक मास की शुरुआत है, कार्तिक महीना शुरू होने जा रहा है। जी हाँ, बहुत ही विशेष महीना है ये, भगवान कार्तिकेय का महीना, भगवान विष्णु का महीना, परमेश्वर शिव का महीना, माता लक्ष्मी का महीना। इसी महीने में कार्तिक पूर्णिमा पर विशेष रूप से पुष्कर स्नान भी किया जाता है। इसी महीने में देव दीपावली भी मनाई जाती है। इसी महीने में हम मनुष्यों की दीपावली भी मनाई जाती है। इसी महीने में धन्वंतरी जयंती यानी कि धनतेरस भी मनाई जाती है। रूप चतुर्दशी भी मनाई जाती है। इस पूरे महीने में माता लक्ष्मी जो हैं वो पृथ्वी पर होती हैं। यही वो महीना है जब तुलसी विवाह संपन्न होता है और भगवान विष्णु चतुर्मास को त्याग कर स्वयं फिर क्षीर सागर में निवास करते हैं, स्वयं पूरी दुनिया का भरण पोषण करते हैं। विशेष महीना, उसकी शुरुआत हो रही है और हमारा जो विशेष उपाय है वो भी कार्तिक भगवान से जुड़ा हुआ है। और विशेष रूप से कैसे पारिवारिक जीवन के क्लेश खत्म होंगे हम आपको ये बताएंगे। इसके लिए राशिफल आपको आखिर तक देखना पड़ेगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करेंगे। राशि नंबर 1 मेष यानी कि एरीज के साथ में। मेष राशि वालों, लाभ के अवसर मिलेंगे, आर्थिक स्थिति सुधरेगी, वादे पूरे करेंगे आप, नई योजनाओं पर काम करेंगे, लेन देन के मामले निपटेंगे, जीवन साथी से उपहार मिलेगा। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, पक्षियों के लिए पीली सरसों रखें। शुभ अंक 9 रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। बात करेंगे राशि नंबर 2 वृष यानी कि टॉरस की। वृष राशि वालों, खास काम में तरक्की मिलेगी, कार्यक्षेत्र में लोग सहयोग करेंगे, दफ्तर में महत्वपूर्ण सलाह मिलेगी, दाम्पत्य बेहतर रहेगा, पारिवारिक जीवन सुखी रहेगा।
एक छोटा सा उपाय जरूर करें, कागज़ पर हल्दी से श्रीम लिखकर पर्स में रखें। शुभ अंक छः रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। बात करेंगे तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की। मिथुन राशि वालों तरक्की के रास्ते खुलेंगे, दफ्तर में उच्च अधिकारी सहयोग करेंगे, अतिरिक्त आमदनी होगी, मन जो है वो प्रसन्न रहेगा, जीवन साथी के साथ रिश्ते मजबूत बनेंगे। एक छोटा सा उपाय करें, पीले रंग के कपड़े पहने, शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हला हरा। बात करेंगे चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की। कर्क राशि वालों काम का बोझ कम रहेगा, पारिवारिक मतभेद के योग हैं, वाद विवाद से बचें आप, थकान और थोड़ी सी सुस्ती रहेगी, निजी तौर पर कुछ कठिन स्थितियां सामने आएंगी। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, चना दाल के दाने जल प्रवाह करें, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफ़ेद। बात करेंगे नवी पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की। सिंह राशि वालों कुछ बातों में उलझे रहेंगे, फिजूल खर्च बढ़ेंगे, उधार पैसे देने से बचें, कानूनी मामलों में लापरवाही ना करें, दफ्तर में नया काम मिलेगा, मित्रों से अनबन रह सकती है। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, पीपल पर पीले फूल चढ़ाएं, शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। बात करेंगे छठी राशि कन्या यानी वर्गों की। कन्या राशि वालों भाग्य का साथ मिलेगा, कुछ लोग मदद करेंगे, अचानक लाभ होने के योग हैं, दफ्तर में अधिकारी काम से प्रभावित होंगे, आय के नए स्रोत प्राप्त होंगे। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, वो ये कि धर्मस्थल में पीले फूल चढ़ाएं, शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। बात करेंगे सातवीं राशि तुला यानी लिब्रा की। तुला राशि वालों सामाजिक कामों में हिस्सा लेंगे, समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, कानूनी फैसले पक्ष में रहेंगे, संतान के साथ मतभेद के योग हैं, सेहत के प्रति सतर्क रहें। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, पानी में हल्दी मिलाकर पीपल पर चढ़ाएं, शुभ अंक छः रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। बात करेंगे आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की। वृश्चिक राशि वालों मेहनत से बड़ा मुनाफे मिलने के योग हैं, कार्यक्षेत्र में कुछ बेहतर करेंगे, अचानक धन लाभ के योग हैं, लंबी यात्रा सुखद रहेगी, छात्रों की एकाग्रता बढ़ेगी। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, वो ये कि दूध में शहद मिलाकर पिएं, शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। बात करेंगे नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की। धनु राशि वालों दफ्तर में कामकाज की तारीफ होगी, मन जो है वो खुश रहेगा, नए लोगों से संपर्क से लाभ होगा, रुका हुआ धन वापस मिलेगा, प्रेम जीवन रोमांच से भरा रहेगा। कागज़ पर केसर लगाकर किसी किताब या डायरी में रख दें, उपाय आपके लिए। शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। बात करेंगे दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की। मकर राशि वालों सेहत में उतार चढ़ाव रहेगा, यात्रा में अजनबी से अनबन के योग है, बहस से बचें, जीवन साथी से सोच समझकर बोलें, हल्का खाना खाना आपके लिए लाभदायक रहेगा। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, उत्तर पूर्व मुखी होकर धार्मिक पाठ करें, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। बात करेंगे ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की। कुंभ राशि वालों कामयाबी के रास्ते खुलेंगे, ऊर्जावान महसूस करेंगे, नए संबंधों से लाभ होगा, पारिवारिक सुख शांति रहेगी, घूमने फिरने जाएंगे, समाज से सहयोग मिलेगा। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, वो ये कि एक पूजा घर में केले चढ़ाएं, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला।
बात करेंगे बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की। मीन राशि वालों, कार्य क्षेत्र में इच्छित सफलता मिलेगी, कड़ी मेहनत से सफलता मिलेगी, आर्थिक समस्या जो है वो हल होगी, मित्रों से सहयोग मिलेगा, व्यवहार से लोग खुश होंगे। एक छोटा सा उपाय ज़रूर करें, घर की उत्तर पूर्व दिशा में पानी का बर्तन रखें, शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। तो दोस्तों अब समय आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो पारिवारिक क्लेश से आपको छुटकारा दिलाएगा। कारण क्या है? देखिए, कार्तिकेय हैं जो भगवान, वो युद्ध के देवता कहलाते हैं। तो विशेष रूप से ये जो उपाय है ये क्लेश से मुक्ति का उपाय है। क्या करना है आपको? देखिए, भगवान कार्तिकेय को कहा जाता है मुर्गन। मुर्गन का मतलब होता है छोटे बच्चे, और मुर्गन का तमिल में एक और अर्थ होता है, वो है खिलौना। तो भगवान कार्तिकेय पर कोई भी खिलौना चढ़ा दीजिए, चाहे वो मिट्टी का हो चाहे इलेक्ट्रॉनिक हो, कोई भी, सस्ते से सस्ता। और चढ़ावा जो खिलौना है किसी गरीब बच्चे को दान दे दीजिए। और उस पूरे प्रयोग में एक मंत्र का जाप कीजिए। मंत्र है ओम स्कंदाय नमः। इन्हें भगवान स्कंद भी कहा जाता है और स्कंद माता जो देवी हैं वो इन्हीं के माता कहलाती हैं, देवी पार्वती। ये भगवान शंकर के पुत्र हैं, ज्येष्ठ पुत्र। और आश्वस्त करता हूँ, पारिवारिक क्लेश से निश्चित मुक्ति मिलेगी। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहें Astro Tak. इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।